Hello everyone, this is Dheeraj Tomar. Welcome back to my YouTube channel Dheeraj mathematics classes. यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे यदि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करता हूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए, जैसा कि आज आप क्वेश्चन देख रहे हैं जिसमें मैंने आपको दिया गया है quadrilateral का क्वेश्चन दिया है, जिसमें आपको कॉन्वेक्स और कॉनकेव दो quadrilateral दिए गए हैं। यदि आप quadrilaterals के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर quadrilateral वाला चैप्टर कंप्लीट स्टडी कर सकते हैं। वहाँ मैंने अच्छी तरीके से पढ़ाया हुआ है कि convex quadrilateral कौन सा होता है, कॉनकेव कौन से होते हैं, concave polygon क्या होता है, convex polygon क्या होता है, कर्व क्या होता है, कर्व्ड लाइन क्या होती है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको पढ़ाई हुई हैं। तो चलिए, जैसा कि quadrilateral दे रखा है, convex quadrilateral का जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है। जनरली आप जो quadrilateral पढ़ते हैं वह आपका convex quadrilateral होता है। तो मैंने आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि concave quadrilateral का सम क्या होगा एंगल्स का। तो यदि आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करेंगे तो मैं आपको और भी नए नए फैक्ट डेली लाता रहूँगा आपके लिए। तो चलिए इसका मैं आंसर आपको बता देता हूँ। तो इसका आंसर होगा आपका sum of the angles is 360 degree. हाँ स्टूडेंट्स, आपके जो concave quadrilateral होता है इसका सम 360 डिग्री होता है। तो I hope आपको यह अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि आप इसका सॉल्यूशन भी चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.